आलो बुर्ता ट्रे बनाने का तरीका पहले 500 ग्राम आलो लेजिए उबाल की ट्वाचा छेल के इसे स्मैश करके रखे चार हरी मेज को काट के रखे और दो चमश नन्या की पत्ते को काट के रखे अभी दो प्यास को काट के रखे और दो टमाठा को काट के रखे आधा इंच अध्रक को कदुकस करके रखें कडाई में दो चमच घी डाले दो चमच तेल डाले प्यास को डालकी इस नरम होने दे नरम होने के बाद हरे मेच डाले अध्रक को डाले तमाठर को डाले और अच्छे से मिला के इसे नरम होने दे अभी एक चोटा चमच हल्दी डाले अब कुछ देल के लिए भूने के बाद एक चोटा चमच धनिया के पाउडर डाले एक चोटा चमच लाल मिच पाउडर डाले स्मेश किया हुआ आलू को डालकी अच्छे से मिलाए अभी स्वादा नुसार नमक डाली आधा चोटा चमच गरम मसाला को डालके अच्छे से मिलाए दो से तीन चमच पुदीना को काटके डाले और धनिया के पत्ते को डाले इसे अच्छे से मिलाके कुछ देर के लिए बन कर देंगे तो आलो बुर्ता ट्रीट तयार हो जाएगा यह स्वादिष्ट ग्रीवी अगर आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए इस पे निम्बु नि छोड़के अच्छे से मिलाके रूटी के साथ अगर खाएंगे तो वह बड़ा स्वादिष्ट होगा धन्यवाद अलो बुर्ता ट्रीट बहुत बढ़ा है अलो बुर्ता ट्रीट बहुत पज़िश्ट है